आवाज कहाँ रही है अभी? हेलो हेलो हेलो, आ रही? लाइव कर दो, ठीक है। नमस्कार साथियों, मैं संदीप चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार रोजगार विद अंकित पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे, आप सबकी पढ़ाई बहुत शानदार चल रही होगी। तो प्यारे साथी एक बार जल्दी से क्लास में आ जाएंगे, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। तो आज की क्लास में एक नया टॉपिक रहने वाला है, और नया टॉपिक क्या रहने वाला है? नया टॉपिक रहने वाला है <clears throat> blood relation. सही है। तो blood relation का हमारा ये टॉपिक बहुत शानदार तरीके से हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे, एकदम बढ़िया तरीके से। तो एक बार सभी प्यारे साथी बताएंगे क्या आप तैयार हैं? बच्चे आज थोड़ा सा लेट हो गई है क्लास, कोई बात नहीं है, है ना। पूरा हम जितना पढ़ना था उतना ही पढ़ के जाएंगे, है ना। चलो आ जाओ जल्दी से, जल्दी से आ जाएंगे सभी साथी। अभिषेक भार्गव, शिवानी सैनी, श्वेता कुमारी, जैकी यादव, राहुल चौधरी, सोनाली, अंकिता, निशा, अभिषेक, अब्दुल्ला खान, मनीष, शिवानी, अमोल कुमार, कंचन वर्मा, रजत, सूरज, मानसी, बहुत बढ़िया, पायल, प्रांजलि, रजत, कुमारी शीतल, वास्तुविद कुलदीप सिंह, राज मौर्य, वेरी गुड। आ जाओ साथी जल्दी से क्वेश्चन पर। अगर मैं सबसे पहले थोड़ी सी बात करूं कि blood relation क्या है, कैसे क्वेश्चन आते हैं यहां से, तो उन बातों को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। जो blood relation होता है, मतलब इसे हम इंग्लिश में कहते हैं blood relation और हिंदी में कहते हैं रक्त सम्बन्ध। बोलेंगे क्या? मैंने कहा क्या कहते हैं? रक्त सम्बन्ध कहा जाता है। आजा यहां, आजा, अरे यहां खा जा, यहां बैठ जा, नहीं तू खा ले, मैं कह रहा हूं।
हेलो हेलो, अब आ रही है आवाज? चलो ठीक ठीक ठीक, अब आ रही है साथी। चलो बच्चे कोई बात नहीं, आवाज थोड़ा सा इश्यू था, अब आ रही होगी, अब आ रही होगी। <laughs> वास्तुविद कुलदीप सिंह कह रहे आवाज दो हमको, हम खो गए। <laughs> चलो, तो मैंने कहा कि एक होता है जनरेशन यानी कि पीढ़ी, एक होता है जेंडर यानी कि पुरुष है या महिला है। जब भी कोई व्यक्ति पुरुष को दर्शाएगा तो मैं उसके लिए प्लस का चिन्ह लगाऊंगा। क्या कहा मैंने? पुरुष के लिए प्लस का चिन्ह लगाऊंगा और महिला के लिए माइनस का चिन्ह लगाऊंगा। बात आ रही है समझ में? महिला के लिए माइनस का चिन्ह। दूसरी बात, जो पीढ़ी होती है आप सभी को पता है, मानकर चलो राम नाम का कोई व्यक्ति है, सही है, मैंने कहा राम नाम का कोई व्यक्ति है, तो राम का जो मतलब आ, मैं कहूंगा जो जेंडर होगा, अगर ये व्यक्ति है, आदमी है, आदमी है, ये पुरुष है, तो मैं क्या कहूंगा? मैं कहूंगा राम को प्लस, क्योंकि राम एक पुरुष है। क्योंकि राम एक पुरुष है तो मैं इसे प्लस बोलूंगा। अगर मैं बोलूं राम की माताजी, तो राम की माताजी राम से एक पीढ़ी ऊपर होंगी और माइनस लगा दूंगा तो ये राम की माताजी हो जाएंगी। लेकिन यहां इंपॉर्टेंट बात यह है कि राम की माता को हमने राम से एक पीढ़ी ऊपर रखा। बात आई समझ में? जो राम की माता थी उसे मैंने राम से एक पीढ़ी ऊपर रखा तो ये राम की माता यानी माइनस हो गई। सर अगर राम के पिता की बात कर रहा होता तो ये जो माइनस है इसे मैं प्लस बना रहा होता, ये राम के पिता हो जाते। बात आ रही है समझ में? ये राम के पिता हो जाते, राम के पिता राम से एक पीढ़ी ऊपर। अब मानकर चलो राम के ऊपर एक प्लस है और प्लस के ऊपर भी एक प्लस है, तो कोई बताएगा ये कौन है राम के? राम से ऊपर प्लस, राम के प्लस के ऊपर भी एक प्लस, तो जो ऊपर वाला प्लस है वो कौन है राम के? कोई बताएगा वो कौन है राम के? राम के ऊपर प्लस, उससे ऊपर भी एक प्लस, भाई साहब ये राम के दादाजी बनेंगे, मतलब पिताजी के भी पिताजी हैं। वेरी गुड बच्चे। अगर मैं आप लोगों से कहूं, मैं आप लोगों से कहूं कि ये प्लस नहीं है, मैं कहूं कि ये माइनस है, तो मैं क्या कहूंगा? राम के ऊपर एक माइनस, उसके ऊपर एक प्लस। <clears throat> अब कौन है ये राम के? अब कौन है? अब नाना जी हो जाएंगे, अब नाना जी हो जाएंगे। तो रिश्ते दो प्रकार से चलते हैं। मैंने कहा तो रिश्ते दो प्रकार से चलते हैं, एक चलते हैं पिता की ओर से और एक चलते हैं माता की ओर से। जो रिश्ते पिता की ओर से चलते हैं उन्हें पैटर्नल बोलते हैं, और जो रिश्ते माता की ओर से चलते हैं दोस्तों उन्हें मैटरनल कहा जाता है। सही है? तो बात क्लियर हो गई। अब अगर मैं कहूं राम का भाई, तो राम के बराबर में ही तो एक प्लस आएगा। भाई जो भाई होगा वो तो समान पीढ़ी का होगा, वो ना एक भी पीढ़ी ऊपर होगा ना एक भी पीढ़ी नीचे होगा, तो राम का भाई राम के बराबर में आएगा एक प्लस के रूप में।
मैं कहूं राम की बहन कहां आएगी, तो राम के बराबर में ही आएगी, एक माइनस रख दूंगा। मैं अगर कहूं राम की पत्नी कहां आएगी, तो राम की पत्नी बच्चे ये कौन, ये माइनस है, माइनस ही तो आएगी, अगर ये पत्नी है तो ये माइनस ही तो आएगी पत्नी भी। लेकिन लेकिन ये जो राम की पत्नी है, अब यहां पर एक थोड़ा सा सस्पेंस बनता है कि हमने बहन को भी तो ऐसे ही बिठाया था, तो यहां पर पत्नी को इस लाइन को डबल कर दो, ये जो लाइन है इस लाइन को डबल कर दो। तो यहां से इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करना कि विवाहित जोड़े के बीच में डबल लाइन का चिन्ह हम दर्शाएंगे। मैं आपको तरीका ऐसा बताऊंगा, फिर कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, कोई भी क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाए आप कर पाओगे। सही है भाई। तो पति पत्नी के बीच में डबल लाइन का रिलेशन होगा, ये बात ध्यान रखनी है। राम का बेटा कहां आएगा, तो राम का बेटा आएगा प्लस राम से नीचे। बताओ क्लियर है ये बात? बोलो यहां तक क्लियर है? अब अगली बात को समझो, अब अगली बात को समझो कि अगली बात क्या है। अगर मैं आप लोगों से बोलूं, मैं दोस्त अगर आप लोगों से एक छोटी सी बात बोलूं, मैं कहूं कि राम के चाचा जी, मैं कहूं राम के चाचा कहां आएंगे, कोई बनाएगा कि राम के चाचा कहां पर आ जाएंगे? मैंने कहा क्या राम के ऊपर अगर एक प्लस रख दूं तो क्या ये राम के चाचा हो गए? भाई चाचा एक पीढ़ी ऊपर ही तो होंगे। राम के <clears throat> जो चाचा जी होंगे वो राम से एक पीढ़ी ऊपर होंगे, तो क्या मैं राम के ऊपर डायरेक्ट प्लस रख दूं? ये सही है या गलत है? थम्स अप करके बताओ, ये सही है या गलत है? सर राम से एक पीढ़ी ऊपर तो होंगे चाचा जी, पर ये जो राम के ऊपर प्लस है ये तो पापा जी हैं, ये चाचा जी नहीं है। आप लोग कहोगे चाचा जी क्यों नहीं है? बेटा अगर जस्ट ऊपर की बात करूं, भाई राम के जस्ट ऊपर की बात करूं तो जस्ट ऊपर में कभी भी चाचा नहीं आएंगे, तो हमेशा यहां पिताजी आएंगे। मैंने कहा फिर चाचा कैसे आएंगे? तो राम के ऊपर कौन? राम के पिताजी, और पिता के जो भाई होंगे वो प्लस होंगे। अब ये जो प्लस होगा ये राम के चाचा होंगे। यानी अगर आपको चाचा पर जाना है तो डायरेक्ट नहीं जाइएगा, पहले पापा फिर पापा के भाई चाचा। आपको मौसा पर जाना है तो पहले मम्मी, फिर मम्मी की बहन मौसी, फिर मौसी के पति मौसा। यानी आप लोगों को डायरेक्ट रिलेशन नहीं निकालना है, माता पिता के थ्रू ही निकालना है। बात आ रही है समझ में? माता पिता के थ्रू ही निकालना है। ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा सभी को बच्चे। अब नेक्स्ट पॉइंट पर चल रहा है, यहां पे ध्यान से सुनो। अगर मैं कहूं कि ये ए है जो कि एक लड़का है, प्लस हो गया, ये बी है जो कि एक महिला है, माइनस हो गई, तो मैंने कहा बी को ऊपर रख दिया। चलो एक काम करते हैं, इसे भी प्लस ही कर लेते हैं, तो बी भी प्लस है। तो मैंने कहा कि ए के ऊपर प्लस है तो इसका मतलब बी जो है वो ए का पिता है। अब क्वेश्चन ध्यान से सुनना, मैं दो क्वेश्चन यहां पर पूछ रहा हूं, इंपॉर्टेंट हैं, और आप लोगों को प्रत्येक क्वेश्चन में यही चीजें परेशान करेंगी। आप लोगों को प्रत्येक क्वेश्चन में यही चीजें परेशान करेंगी। जैसे एक क्वेश्चन है कि ए का बी से क्या रिश्ता है। ध्यान से समझिए, ए का बी से क्या रिश्ता है, एक क्वेश्चन ये है। और दूसरा क्वेश्चन मैं यहां पर लिखता हूं, तो दूसरा क्वेश्चन है मेरे दोस्त, बी का ए से क्या रिश्ता है, बी का ए से क्या रिश्ता है, एक क्वेश्चन ये है आपके सामने। तो मैंने दो क्वेश्चन रखे हुए हैं, ए का बी से क्या रिश्ता है और दूसरा क्वेश्चन है बी का ए से क्या रिश्ता है। ध्यान से समझो, ध्यान से समझो। यदुवंशी कह रहे हैं बाप, बहुत बढ़िया बेटा, होता कुछ नहीं है इन बातों से, बाप भी पिता को ही कहते हैं, लेकिन थोड़े से आपके मतलब ये चीजें झलकती हैं कि आप किस आ, मतलब किस तरीके के व्यक्ति हैं। बात आ रही है समझ में? तो देखो बाप लिखने में कोई दिक्कत नहीं है कमेंट में, लेकिन इसका मतलब एक बात संकेत मिलते हैं कि ये व्यक्ति जो कमेंट कर रहा है किस सोच का व्यक्ति रहा होगा, है ना। बहुत बढ़िया। तो चलो कोई बात नहीं है, अपना अपना विवेक है सभी व्यक्तियों का, सभी की अपनी अपनी सोच है, इससे ज्यादा कुछ नहीं होता है बच्चे। बहुत बढ़िया, आ जाओ। तो मैंने आप लोगों से कहा ए का बी से क्या रिश्ता है, तो बच्चे आप लोगों को इस बात पर फोकस करना है, आप लोगों को <clears throat> इस बात पर फोकस करना है कि इस का से पहले किसका नाम है। तो आप लोग कहेंगे ए का नाम है। मुझे एक बात बताओ किसका नाम है का से पहले, आप लोग कहेंगे ए का। <clears throat> तो ए कौन है मेरे दोस्त, ए कौन है, ए कौन है, ए पुत्र है। क्या कहेंगे? ए पुत्र है। तो अगर ए पुत्र है तो पहले सवाल का आंसर पुत्र ही होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बात आई समझ में? पहले सवाल का आंसर पुत्र। दूसरा कह रहा है बी का ए से क्या रिश्ता है। सर समझो यहां का से पहले क्या आया है, यहां का से पहले बी आया है, यानी डिपेंड ये करेगा कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, आप जवाब क्या दे रहे हैं। कह रहा है बी का ए से क्या रिश्ता है, तो बी कौन है, बी पिता है, तो इस सवाल का आंसर पिता होगा। अब आपको पहले ऑप्शन, जैसे पहले ऑप्शन का क्वेश्चन का आंसर पुत्र है, तो आपको पिता भी मिलेगा, आपको पुत्र भी मिलेगा, मतलब ऑप्शन में आपको दोनों मिलेंगे, लेकिन आप लोगों को वो लगाना है जो पहले वाला है, तो पुत्र आएगा। ये बात क्लियर हो गई। अगली बात समझो, जो ये बात लिखी हुई है ए का बी से क्या रिश्ता है, इस बात को ऐसे करके भी लिख सकता है कि ए बी से किस प्रकार संबंधित है। ऐसे भी लिख सकता है कि ए बी से किस प्रकार संबंधित है। बात आ रही है समझ में? ऐसे भी लिख सकता है कि ए बी से किस प्रकार संबंधित है, तो बच्चे तो भी आपका आंसर पुत्र होगा, क्योंकि अब भी जो पहले आया है वही हमें बताना है। पॉइंट क्लियर हो रहा है? एक बार थम्स अप करके बता दो पॉइंट क्लियर है। आप लोग कहोगे भैया इन चीजों से क्या होगा, इन चीजों से आपके क्वेश्चन धर्राटे काटेंगे बेटा।
अभी मैं क्वेश्चनों पर चलूंगा और आप लोग देखना <coughs> एक जादू सा ना कर दिया ना इन क्वेश्चनों में, आप लोग क्वेश्चनों को देखते ही मात्र दस सेकंड के अंदर आंसर करेंगे, मात्र दस सेकंड के अंदर आंसर करेंगे, इस बात का वादा है। लेकिन आप इन चीजों को समझ लो, ये स्टेप इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा ये भी ऐसे ही बी का ए से क्या रिश्ता है, ये भी ऐसे ही बन सकता है कि बी ए से किस प्रकार संबंधित है, ऐसे ही बन सकता है कि बी ए से किस प्रकार संबंधित है। फिर भी हमको पहले वाला ही बताना है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था, क्योंकि मानकर चलो मैं यही नहीं पहचान पाया कि मुझे बताना किसको है, तो मैं क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाऊंगा। सही है, तो नहीं कर पाऊंगा। चलो पहले सवाल पर तैयार हो आप, आप आ, आ, सेशन में क्वेश्चन करने के लिए, क्योंकि आपका बेसिक लगभग कंप्लीट मैंने आपको कराया है। इन चीजों को ध्यान में रखते हुए, ये आप लोगों को डायग्राम बनाते हुए, फिर क्या आप पूछ रहा है उन सब चीजों को समझते हुए आप लोगों को क्वेश्चन पर चलना है। और मुझे विश्वास है आप बहुत बढ़िया तरीके से क्वेश्चन करोगे, कोई गलती नहीं करोगे। अब देखते हैं कितने प्यारे साथी ऐसे हैं जो अब यहां से क्वेश्चनों को सही करना प्रारंभ करते हैं। तो प्यारे साथी, आज की क्लास का ये पहला क्वेश्चन है, ये आज की क्लास का पहला और एक बेसिक सा क्वेश्चन है। जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ इस प्रश्न का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन पर फोकस करो, क्या कह रहा है, क्वेश्चन पर फोकस करो, क्या कह रहा है। सौरभ कुमार कह रहे हैं, सौरभ कुमार कह रहे हैं प्राची I love you. बहुत बढ़िया सौरभ, बहुत शानदार बेटा, बहुत मेहनत से आप अपना काम कर रहे हो, लगातार लगे रहो बच्चे, सफलता जरूर मिलेगी। मेरे दोस्त, मेरे भाई, यो इतनी लगन से काम करता है ना बंदा, उसे जरूर सफलता मिलती है। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन, ऑल the best, बहुत सुंदर बेटा, शाबाश मेरे सिर। आ जाओ भाई जल्दी आगे क्वेश्चन पर आ जाओ। क्या कह रहा है, क्या कह रहा है देखो, कह रहा है कि दिया है ए बी की मां है। मैंने कहा ए बी की मां है तो कैसे कहूंगा, ए मां है तो माइनस हो गई, किसकी मां है, बी की। अब बी की मां ए है तो बी से एक पीढ़ी ऊपर होगी और ए माइनस हो जाएगी क्योंकि ए मां है। बात आ रही समझ में। आगे कह रहा है कि सी ए का पुत्र है, कह रहा है सी ए का पुत्र है तो भैया सी कौन हो गया, बी का भाई हो गया। आया ना भैया, बी की मां कौन है, ए, और सी पुत्र है तो सी प्लस हो गया। सी किसका भाई हो गया, बी का, पर बी का जेंडर अभी क्लियर नहीं है, बी का जेंडर अभी क्लियर नहीं है। कह रहा है कि डी ई का भाई है तो डी ई का भाई है। बच्चे इस स्टेप को ध्यान से सुनना, एक ये हिंट भी होती है कि भाई हाँ मुझे यहां से क्वेश्चन नहीं करना है। कौन सा हिंट, जैसे इसने कहा इस लाइन में कि डी ई का भाई है, इस लाइन को ध्यान से समझो, इसने कहा है डी ई का भाई है, तो इसमें दो नाम आए हैं डी और ई, और इन दोनों ही नामों में से यहां पर ना तो अभी डी आया है कहीं भी और ना ही यहां पर ई आया है कहीं भी। जब कोई भी नहीं आया है जब कोई भी नहीं आया है तो मैं कहूंगा इस स्टेप को मैं अभी छोड़ दूंगा जब तक कॉमन नाम नहीं आएगा। कॉमन नाम लाना जरूरी है। क्वेश्चन कह रहा है ई बी की बेटी है, तो ई बी की बेटी है, इसका मतलब बी के नीचे ई का नाम आएगा, और अगर ई बेटी है तो माइनस कर दो। और बच्चे जैसे ही मैंने यहां ई लिखा तो जो लाइन थी डी ई का भाई है वो कॉमन मिल गया, तो डी ई का भाई है तो ई के बराबर में डी आ गया, भाई है तो प्लस हो गया। क्वेश्चन कह रहा है डी की दादी कौन है। बच्चे डी की दादी कौन है, मुझे एक बात बताओ, दादी का मतलब है एक पीढ़ी से भी एक पीढ़ी ऊपर, मतलब दो पीढ़ी ऊपर, और यहां पर आपको दो पीढ़ी ऊपर, भैया ई से एक पीढ़ी ऊपर, ये जो बी सी है तो ये किस में होते हैं, तो पापा, चाचा, चाची, मम्मी, इसमें होते हैं। तो ये क्वेश्चन करा दादी यानी कि और पीढ़ी, दो पीढ़ी ऊपर कौन है, ए है, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता, मतलब जवाब है ऑप्शन नंबर ए। बताओ समझ में आया कि नहीं? हम सब करके बताओ, आसान लगने लगा है ना, थोड़ा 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 आसान लगने लगा है ना। क्लास को शेयर कर दो, पांच सौ भी लोग अभी नहीं है, पंद्रह लोगों की कमी है। जल्दी से बच्चे एक बार क्लास को शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, अपनी उपस्थिति दर्ज कर दर्ज करा दिया करो भाई यार, से लगना चाहिए कि यार वास्तव में हम क्लास में हैं तो हमने हाजिरी लगाई है। डेली डेली कैसे पता चलेगा कि भैया हाजिरी लगी है ना लगी, एक बार जल्दी से लाइक करो, पता तो जब ही चलेगी कि भैया लाइक कर दिया तो मतलब मैं क्लास में आ गया हूं। तुम लोग अपनी हाजिरी भी नहीं लगाते हो। आ जाओ अगले सवाल पे। देखो ये रहा भैया, नौकरी के बाद जाओगे तो वहां भी अपनी अटेंडेंस लगानी पड़ती है, ऐसे ना है कि नहीं नौकरी चल रही है भैया, तो एक बार जल्दी से करते रहा करो काम को, जैसी मौका मिला करे चुप लाइक के बटन दबा दे करो बेटा। ये दबाने वबूने के जो काम है बेटा, मौके मिलते ही लाइक की बात कर रहा हूं, आराम से दबा दिया करो लाइक के बटन को, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। देखो ध्यान से क्या कह रहा है, कह रहा है कि पी क्यू का भाई है, बहुत बढ़िया। पी का स्टेप कह रहा है कि पी क्यू का भाई है तो पी प्लस हो गया, किसका भाई है, क्यू का भाई है, तो पी को क्यू के बराबर में रख दिया। भाई तो भैया बराबर की पीढ़ी में ही तो आएगा, भाई बराबर की पीढ़ी में ही तो आएगा, तो पी क्यू का भाई हो गया। कह रहा है कि आर क्यू की पुत्री है, बहुत सुंदर, तो क्यू की पुत्री आर बन गई और आर पुत्री है तो माइनस बन गई, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन आगे कह रहा है कि एस पी की बहन है, तो पी के बराबर में एस का नाम लिख दो और एस बहन है तो महिला है, मतलब माइनस बना दो। क्यू एस की बहन है, क्यू एस की बहन है तो क्यू का जेंडर भी पता चल गया कि माइनस का है, क्यू का जेंडर पता चल गया कि माइनस का है। कह रहा है कि टी आर का भाई है, तो टी को आर का भाई बना दो, भाई है तो प्लस कर दो। कह रहा है टी का मामा कौन है, मामा कौन है, मुझे बताओ मामा कौन होता है? मामा होता है मैया का, मतलब माता का, मतलब मम्मी का भाई। तो मैंने कहा टी की माता कौन है, क्यू होगी। भैया टी की माता कौन क्यू होगी, क्योंकि टी की बहन आर की माता क्यू है, तो बहन की माता भी तो अपनी ही माता होगी। तो मैंने कहा मैंने कहा मेरे दोस्त टी की माता क्यू और क्यू का भाई पी, यानी कि इसका मामा हो जाएगा। बोलो भाई क्लियर है? बोलो भाई क्लियर है? हाँ भाई प्रतीश नंदन बिल्कुल हो जाएगा। तो मैंने कहा बात समझ में आ गई, आंसर आ गया मेरे सवाल का। बताओ इतनी बात सबको कंफर्म समझ में आई है? बहुत सुंदर बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। कॉन्फिडेंस ऐसे ही बढ़ता है धीरे धीरे व्यक्ति का, जब व्यक्ति क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से करने लगता है। बताओ भाई जल्दी से इसका आंसर। एक और शानदार सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। एक और शानदार का सा क्वेश्चन स्क्रीन पर है, जल्दी से बताओ क्या जवाब होगा, बताओ भाई जल्दी से। देखो एफ ए का भाई है, तो भैया एफ भाई हो गया मतलब प्लस हो गया। किसका भाई हो गया? ए का भाई हो गया, वेरी गुड। सी ए की बेटी है, सी ए की बेटी है, तो ए की बेटी ए से नीचे आएगी कौन सी, और बेटी है तो माइनस बनेगी, बेटी है तो माइनस बनेगी, सही है। के एफ की बहन है, बहुत सुंदर, के को बना दो एफ की बहन, एफ के बराबर में आएगी। देखो कुछ करना ही नहीं है, स्टेप टू स्टेप पढ़ते जाओ, जहां की कह रहा है वहां बिठाते जाओ। मैं तो कह रहा हूं बहुत आसानी से कर दोगे, बहुत आसानी से, बस आप लोग ऐसे समझो जैसे मैं समझा रहा हूं। ये कह रहा है जी सी का भाई है, तो सी के बराबर में जी लिख दो, क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, और जी भाई है तो प्लस कर दो। क्यों भैया क्लियर हुई बात? कह रहा है जी का चाचा कौन है, जी का चाचा कौन है ऐसे पूछ रहा है। बच्चे अब ध्यान से सुनना, चाचा और मामा का प्रयोग यहां पर एक ही शब्द के लिए हो जाता है। अब मैं कहूंगा ऊपर ए का तो जेंडर नहीं पता, के महिला है तो कभी चाचा नहीं बन सकती, तो बचा कौन, एफ बचा, तो एफ ही सवाल का आंसर हो गया। मेरे सवाल का आंसर एफ हो गया, ऑप्शन नंबर डी। बताओ प्यारे साथी क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? बहुत बढ़िया। प्रियंका कह रही है सर जी थोड़ा फास्ट चलो प्लीज। गुड़िया इससे ज्यादा फास्ट नहीं चला जाता मुझ पे।
भाई सब कितना भी अच्छा पढ़ाने की कोशिश कर लो, अपनी जान को हथेली पे रख के पढ़ा लो, लेकिन दो चार बच्चे हर टाइम भाई साहब मतलब दिमाग को खराब करने पे ही लगे रहते हैं। भाई यार एक बात बताओ, बाकी बच्चे क्या ये स्पीड अच्छी नहीं चल रही? क्या ज्वाइन लेटर बनवा के दे दूं गुड़िया आज मैं तुम्हें? यार कितनी बढ़िया क्लास चल रही है और वो एक कमेंट को बार बार ध्यान में, मतलब मेरी समझ में नहीं आता, एक ही कमेंट को गुड़िया आप बार बार कर रही हैं, क्या क्या ये शोभा देता है आपको? ये जी स्पीड से चलो गुड़िया, नहीं, जब तक समझ में ना आए कोई फायदा नहीं होता है। ठीक है, आ जाओ, चलो भाई ध्यान से नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, इस सवाल का आंसर क्या है? जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जो क्वेश्चन अभी आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं। बताएंगे जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखो ध्यान से क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे एक बार क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है सी बी की पत्नी है, तो सी को पत्नी बना दो, मतलब माइनस बना दो। किसकी पत्नी है? बी की। तो सी अगर बी की पत्नी है तो बी कौन हो गया? सी का पति हो गया। बी कौन हो गया? सी का पति हो गया। क्वेश्चन आगे कह रहा है कि ई सी का पुत्र है, तो सी का पुत्र ई है तो प्लस हो गया, और पुत्र है तो प्लस हो गया। ध्यान रखना कि सी और बी पति पत्नी है, सी और बी पति पत्नी है, तो अगर ई सी का बेटा है तो बी का भी बेटा होगा। होगा कि नहीं होगा? जरूर होगा। क्वेश्चन आगे क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि ए बी का भाई है, तो ए को मैंने भाई बना दिया, मतलब प्लस कर दिया। कह रहा है और डी का पिता है। एक बात ध्यान रखना, अब यहां पर एक डाउट बनता है मुझे कि भाई डी का पिता कौन है। एक पॉइंट बनता है कि डी का पिता कौन है, तो हमेशा ध्यान रखना जब ये और शब्द लगा होता है तो और शब्द का प्रयोग पहले वाले के लिए किया जाता है। ध्यान रखना इस बात को। मैंने कहा और शब्द का प्रयोग पहले वाले के लिए होता है, और अगर शब्द आ जाए जो, तो जो का प्रयोग बाद वाले के लिए होता है। बात आ रही है समझ में? तो क्वेश्चन कह रहा है डी का पिता है, तो डी का पिता कौन है? ए है, क्योंकि ए और बी में पहले ए आया है, सही है। तो मैंने कहा डी का पिता कौन हो गया? ए। तो भैया डी कौन हो गई? ए की संतान हो गई, बेटा भी हो सकता है और बेटी भी हो सकती है। क्वेश्चन आगे यहां पर देखो ध्यान से क्या कह रहा है। क्वेश्चन को आगे ध्यान से समझेंगे कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन यहां पर कह रहा है कि बता दो कि ई का डी से क्या संबंध है। क्वेश्चन कह रहा है कि ई का डी से क्या संबंध है, यानी ई कौन है डी का। तो मेरे दोस्त मुझे एक बात बताओ, ए और बी कौन है? भाई भाई है, हाँ या ना? ये जो डी है ये ए का बच्चा है और बी का बेटा कौन है? ई है। तो ये अगर भाई भाई है तो ये दोनों कौन हुए? चाचा, और मतलब ये डी के डी का बी कौन हुआ? बी कौन है? डी का चाचा ही तो है भाई। डी के पिता कौन है? ए, और ये कौन है? ए का भाई। तो पापा का भाई कौन हो गया? चाचा। और ये चाचा का कौन है? बेटा। तो चाचा का बेटा कौन होता है? चचेरा भाई होता है, चचेरा भाई होता है। मतलब ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का राइट आंसर है। बहुत सुंदर, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन प्यारे दोस्तों, एकदम लाजवाब। सही है भाई, यहां तक पॉइंट क्लियर हुआ है, समझ में यहां तक की बातें आई हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ जाओ। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बार ध्यान से इस सवाल पर आ जाओ। लाजवाब क्वेश्चन है, बता दो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट की क्या होने वाला है इसका, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्या होने वाला है इस प्रश्न का राइट आंसर बताओ भाई, जल्दी से कमेंट करके, जल्दी से कमेंट करके बताओ क्या होने वाला है राइट आंसर। देखो ध्यान से, ए सी का पिता है, अगर ए पिता है तो प्लस हो गया, किसका पिता है? सी का पिता है, तो यहां पर सी लिख दिया। डी बी का बेटा है, मैंने कहा था कॉमन नहीं है तो छोड़ देंगे, ना डी आया है ना बी आया है, बाद में ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहा है ई ए का भाई है, तो ए का भाई ई हो गया और ई भाई है तो प्लस हो गया। कह रहा है कि सी डी की बहन है, तो सी बहन हो गई मतलब माइनस, किसकी बहन है? डी की बहन है, और ये पॉइंट था डी बी का बेटा है। तो मुझे एक बात बताओ, अगर डी बेटा है तो प्लस हो गया, यहां पर जो मुझे डी दिखाई दे रहा है वो ए का बेटा दिखाई दे रहा है, यहां जो मुझे डी दिखाई दे रहा है तो मैंने कहा वो ए का बेटा है, लेकिन ये कह रहा है डी बी का बेटा है, और अगर डी ए का भी बेटा है बी का भी बेटा है तो मैं ए की शादी बी से कर दूंगा, और अगर ये अपने पापा का बेटा है तो अपनी मम्मी का भी बेटा होगा, क्योंकि अगर ये प्लस का चिन्ह है तो ये चिन्ह किसका है? माइनस का चिन्ह है। बोलो भाई, समझ में आई बात की नहीं आई? बोलो, यहां तक बात समझ में आई है? क्वेश्चन कह रहा है बी का ई से क्या रिश्ता है, यानी इन दोनों में पूछ रहा और पहले कौन आया है? बी, तो बी कौन है ई का? ये इसके भाई की पत्नी है, भाई की पत्नी भाभी होती है, ऑप्शन नंबर सी, भाई की पत्नी भाभी होती है, ऑप्शन नंबर सी मेरे क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
बताओ भाई, यहां तक समझ में आई है कहानी की नहीं? यहां तक समझ में आई है कहानी की नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन आज की क्लास का ये रहा, बताओ जल्दी से इसका जवाब क्या है। जल्दी से बताओ इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? प्लीज एक बार जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं। बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ कमेंट करके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। कह रहा है कि यदि ए बी की बहन है, तो मैंने कहा ए बहन है तो माइनस हो गई, किसकी बहन है? बी की बहन है। कह रहा है ए बी की बहन है तो माइनस हो गई। कह रहा है सी बी की मां है, तो अगर सी मां है, इसने कहा था ए बी की बहन है, सी बी की मां है तो सी ऊपर आएगी, माइनस होगी क्योंकि मां है। डी सी का पिता है तो डी को सी से भी ऊपर रख दो क्योंकि डी सी का पिता है, यानी प्लस हो जाएगा। डी सी का पिता है यानी प्लस हो जाएगा। क्वेश्चन आगे कह रहा है कि ई डी की मां है तो ई को और ऊपर रख दो, ई मां है तो माइनस बना दो, ई डी की मां है तो बताइए ए का डी से क्या रिश्ता है, यानी ए कौन लगता है डी का, ए कौन लगता है डी का। बच्चे डी नहीं बताना कि डी कौन है, आपको बताना है ए कौन लगता है डी का। मैंने आपसे अभी अभी कहा था कि जिसका नाम पहले आया है वही बताना है। तो ए का डी से क्या रिश्ता है, यानी कि ए कौन है डी का। जितने भी प्यारे साथी यहां पर दादा या नाना बता रहे हैं, मेरे दोस्त क्वेश्चन पूछा है ए का डी से रिश्ता क्या है, और भैया आंसर आएगा, आंसर आएगा ए का डी से क्या रिश्ता है, तो ए इसका पोती या नातिन होगी, ना कि ना कि दादा या नाना आंसर आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि क्वेश्चन ये थोड़ा ही पूछा था कि डी का ए से क्या रिश्ता है। भाई मैंने आपको पहले ही स्टार्टिंग में इस बात से अवगत कराया था कि अगर मैंने आपको इस बात से अवगत कराया था कि जो भी नाम पहले होता है वही बताना होता है। बताया था कि नहीं? मैंने कहा था। कितने लोगों से गलती हुई है एक बार जल्दी से बता दो थम्स अप करके। अब क्लियर है ना? ये दादा वाले जितने भी दादा नाना वाले हैं बच्चे, गलत है दादा नाना। क्यों गलत है? क्योंकि क्वेश्चन अगर पूछ रहा है ए का डी से, तो ये बताओ ए कौन है, ए कौन है, पहले वाला कौन होता है ये बताना है। तो भैया इतनी छोटी छोटी गलती अगर पेपर में करोगे, वो भी समझाने के बाद, तो फिर दिक्कत है।
पूरा सब कुछ समझाने के बाद इतनी छोटी गलती पेपर में नहीं करनी है। अगर मैं कहूंगा तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन यहां पर यह पूछ रहा है कि ए का डी से क्या रिश्ता है। अगर ए का डी से रिश्ता पूछ रहा है तो मतलब आपको ए बताना है कि ए कौन लगता है, और आप बता रहे हैं कि डी। बताओ ये बात याद रहेगी? चलो तो अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज की क्लास का अगला प्रश्न बताएंगे इसका जवाब क्या होगा। बताएंगे मेरे दोस्त इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से बताओ भाई क्या होगा। बच्चे जो पहले वाला है वही बताना है, इसमें दिक्कत कहां आ रही है। जो भी कहां से पहले आ रहा है उसे बता दो, क्या दिक्कत आ रही है आपको इस चीज में। छोटा सा तो पॉइंट है, लाइक तो करते नहीं हो, जल्दी से लाइक करो क्लास को। पांच सौ लाइक हो जाने चाहिए भाई जल्दी से, ऐसे मजा नहीं आ रहा क्लास में, जल्दी से करो। अब भैया कुछ लोग तो लाइक यूं नहीं करते होंगे कि अरे अगर लाइक कर दिया तो मास्टर के तो लाइक बढ़ जाएंगी। है भाई अमित, ये क्या जी जैसे होते हैं ना बहुत सारे लोग, अरे अगर हमने इनकी क्लास में लाइक कर दिया तो इनकी लाइक बढ़ जाएंगी, हमने हमने भाई साहब ऐसे कर दिया तो ऐसे हो जाएगा। अरे मेरे दोस्त ऐसे नहीं करते, खुशियां बांटने से बढ़ती हैं। तो खुशियों को बांटो, बढ़ाओ, बहुत अच्छी तरीके से लाइफ को जियो। एक बार दबा दो लाइक का बटन, देख रहे हैं कितने लाइक एक मिनट के अंदर आते हैं। लगा दे बेटा रिकॉर्डिंग, बहुत सुंदर। चलो भाई ध्यान से आ जाओ इस क्वेश्चन पे। तो मैंने कहा ए बी का भाई है, मैंने कहा ए बी का भाई है, तो ए प्लस हो गया, किसका भाई है? बी का भाई है। ए प्लस हो गया, बी का भाई है, बी की नहीं पता कौन है लेकिन ए भाई है। बी सी की बहन है, बी बहन है तो माइनस हो गई, किसकी बहन है? सी की बहन है। सी डी का पिता है, सी पिता है तो प्लस हो गया, किसका पिता है? डी का पिता है। क्वेश्चन एकदम खत्म हो गया, क्वेश्चन एकदम खत्म हो गया, कोई दिक्कत ही नहीं है किसी को। कह रहा है डी का ए से क्या रिश्ता है, क्वेश्चन कह रहा है डी का ए से क्या रिश्ता है, मतलब डी बताना है कि ए का कौन लगता है। देखो मेरे सभी प्यारे दोस्त, मेरे सभी भाई बहन, वैसे तो कहते हैं भैया स्पीड से पढ़ाओ, भैया स्पीड से पढ़ाओ ना, आराम आराम से चल रहे हो। वैसे देखो कितने ताबड़तोड़ गलत आंसर कर रहे हैं भाई साहब। मेरे सामने बैठे हुए होते ना, मेरे सामने बैठे हुए होते तो एक एक घूसा मारता मैं तुम सबके। मन तो कर रहा है अब भी मार दूं मैं तुम्हारे, लेकिन फिर सोचता हूं यार ये तो दूर बैठे। गुड्डा जो आप लोग आंसर बता रहे हो कि भैया इस सवाल का आंसर भतीजा होगा, मेरे शेर, मेरे दोस्त, मेरे जिगर के टुकड़े, इस क्वेश्चन में तो डी का जेंडर ही पता नहीं है। क्यों भाई? देखो सालू रीजनिंग एक वो जीजू बता रही है, उनकी अलग ही दुनिया चल रही है। बहुत बढ़िया।
मेरे दोस्त मेरे भाई, डी का जेंडर क्लियर नहीं है, डी का जेंडर क्लियर नहीं है, डी ना प्लस है माइनस है, I can't say about in this, this is out of my knowledge, और ये चीजें दी ही नहीं गई है क्वेश्चन के अंदर। तो मैं कहूंगा भैया आंकड़े अपर्याप्त हैं, मेरे पास डाटा पर्याप्त नहीं है, इसका मतलब मैं निर्धारित नहीं कर सकता, कांट बी डिटरमाइंड कि इसका आंसर क्या होगा। मेरे क्वेश्चन का आंसर चौथा ऑप्शन है। बात आ रही समझ में? बात आ रही है समझ में कि नहीं? बात आ रही है समझ में कि नहीं? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट अगला सवाल बताएंगे साथी, इस सवाल का आंसर क्या है? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। बच्चे ये आज की पुड़िया में रहेगा, आप लोगों को इसका आंसर देना है आज की पुड़िया में। आज की पुड़िया का मतलब है ये आज की क्लास का होमवर्क रहने वाला है। सभी प्यारे दोस्तों को इस क्वेश्चन का आंसर होमवर्क में देना है। सबके कमेंट आने चाहिए क्लास में सबके। भैया दो दिसंबर को एग्जाम है, मिक्स प्रैक्टिस सेट कब कराओगे? मिक्स प्रैक्टिस सेट कब कराऊंगा ये बात भी मैं तुम्हें कल बताता हूं इस चीज को, ठीक है? कल बताता हूं मैं तुम्हें कि मिक्स प्रैक्टिस सेट कब कराऊंगा, ठीक है मेरे भाई। जितने भी मेरे भाई बहन हैं, मैं कल बताऊंगा कि मिक्स प्रैक्टिस सेट मैं तुम्हारे लिए कब कराऊंगा, कब हम शानदार तरीके से कराएंगे मिक्स सेट, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, बताओ इसका आंसर क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये बहुत शानदार क्वेश्चन है, एकदम बेहतरीन क्वेश्चन है। कैसे करेंगे एक बार क्वेश्चन को करने की कोशिश करना और मुझे विश्वास है आप कर पाओगे। ध्यान से देखो कैसे, तो क्वेश्चन को एक बार ध्यान से समझते हैं कि क्वेश्चन क्या है। नीचे करो कमेंट को। सर जी लड़का है या लड़की है पर दोनों का एक ही रिश्ता होगा, एक ही रिश्ता हो जाएगा लड़की और लड़का है। क्यों भाई, एक हो जाएगा, लड़का लड़की तो कोई फर्क ही ना पड़े, प्रतिमा से नहीं, गुड़िया अलग आएगा, इनमें आएगा ज्ञात नहीं कर सकते, ठीक है। चलो भाई आ जाओ। क्वेश्चन कह रहा है सुरेश की बहन राम की पत्नी है। ध्यान से सुनना, ये है सुरेश और जो सुरेश की बहन है, जो सुरेश की बहन है ना, जो सुरेश की बहन है मतलब यू यू राम को ब्याही है। सुरेश की बहन राम की पत्नी है, सुरेश की बहन राम की पत्नी है, तो सुरेश की जो ये बहन है माइनस, ये कौन की पत्नी है? राम की, तो राम से इसका ब्याह कर दो। बताओ ठीक है। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि राम रानी का भाई है। राम किसका भाई है? रानी का। तो ये जो माइनस लगा रखा है, ये जो माइनस लगा रखा है, मैंने क्या कहा मेरे दोस्त, इसकी तो ये कौन है? पत्नी है राम की, और राम रानी का भाई है, तो राम के बराबर में रानी का नाम लिख दो और राम हो गया रानी का भाई। बात बराबर हुई बेटा। ए के फोर्टी सेवन को क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिया है, सही है, वो होमवर्क में बताना है।
कह रहा है राम के पिता मधुर हैं, तो राम के ऊपर मधुर का नाम लिख दो। बच्चे अगर राम के पिता मधुर हैं तो इसका मतलब है कि इनका नाम है मधुर। कभी यूं कहो कि राम के पिता मीठे हैं, मधुर माने मीठे समझो, मीठ मधुर मतलब इनका नाम है। कह रहा है शीतल राम की दादी है। शीतल राम की दादी कैसे बनेगी? जब मधुर की माता बनेगी। भाई दादी कौन होती है? पापा की मम्मी तो होती है, तो पापा की मम्मी हो गई, मधुर से ऊपर शीतल का नाम लिख दिया। कह रहा है रीमा शीतल की पुत्रवधू है। रीमा शीतल की पुत्रवधू है। पुत्रवधू का मतलब होता है पुत्र की पत्नी, पुत्र की पत्नी। तो रीमा शीतल की पुत्रवधू जब बनेगी जब रीमा मधुर की पत्नी बन जाएगी। कैसे? जब ही तो रीमा शीतल की पुत्रवधू बनेगी कि पुत्र मतलब मधुर की पत्नी पुत्रवधू हो गई, सही है। रोहित रानी के भाई का पुत्र है। रोहित रानी के भाई का, तो रानी का भाई कौन था? राम। तो राम का बेटा कौन हो गया? रोहित। राम का बेटा रोहित हो गया। रोहित सुरेश का क्या लगता है ये बताओ? रोहित कौन लगता है सुरेश का? रोहित कौन है सुरेश का? तो रोहित जो है राम सुरेश की बहन का ही तो छोरा है। क्यों भाई बताओ जल्दी से। राहुल कह रहे हैं जी सन होगा। राहुल थोड़ी सी बुद्धि लगाए करो बेटा, ऐसे तुम हर टाइम चुलुआ पने की बात करते रहो। क्वेश्चन कह रहा है कि रोहित सुरेश का क्या लगता है, मतलब रोहित क्या लगता है सुरेश का? तो भैया रोहित लगता है सुरेश का। रोहित कौन है? राम का बेटा है, मतलब सुरेश की बहन का, इसका भी तो बेटा इस माइनस का, तो सुरेश की बहन का बेटा है। और बहन का बेटा कौन होता है? भांजा होता है। Option number D, option number D आपके क्वेश्चन का एकदम राइट आंसर है बच्चे। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। बताओ भाई यहां तक बात क्लियर हुई है या नहीं हुई है? सबको समझ में आई है या नहीं आई है? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, एकदम बेहतरीन। ये अब देखो ध्यान से, अगर आप लोगों को इतना सा पॉइंट क्लियर है तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन। आपने इस क्वेश्चन में एक और चीज देखी होगी कि भाई अब थोड़ा सा हमने स्टैंडर्ड बढ़ाया था क्वेश्चन का, सही है। चलो और कोशिश करते हैं कि आपको अच्छा सा समझ में आए। नेक्स्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, बताओ इसका आंसर क्या है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या है। बताएंगे सभी साथी एक बार जल्दी से कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्या कह रहा है? ए और बी बहनें हैं, तो ए और बी बहन हो गई, ए माइनस हो गई और बी भी माइनस हो गई, क्योंकि इसने कहा है ए और बी बहनें हैं, मतलब ए और बी दोनों महिलाएं होंगी तभी तो दोनों बहन बहन होंगी।
कह रहा है कि डी की माता ए है, तो डी की माता ए है तो यहां पर डी ए से नीचे आ गई तो डी की माता ए हो गई। बी की एक पुत्री सी है तो बी की पुत्री सी हो गई, और बी की पुत्री सी है तो पुत्री मतलब माइनस हो गई। कह रहा है जो एफ से विवाहित है। मैंने आपको आज की ही क्लास में क्या बताया था, मैंने आपको आज की क्लास में से बताया था कि क्या, बच्चे इन कॉपी पेस्ट वाले इनको देख ले एक बार। मैंने कहा था कि बी की एक पुत्री सी है जो एफ से विवाहित है, मतलब एफ से विवाहित कौन हो जाएगी, बी की एक पुत्री सी है जो एफ से विवाहित है। मुझे एक बात बताओ, जो एफ से विवाहित है, जो का प्रयोग बाद वाले के लिए ही तो बताया था, तो भैया ये कह रहा है बी की एक पुत्री सी है जो एफ से विवाहित है, मतलब एफ से विवाहित कौन है, सी, बाद वाला, जो बोल रहा है तो बाद वाला। तो भैया अगर सी महिला है तो एफ कौन हो गई, इसके पतिदेव हो गए, मतलब प्लस हो गई। सही है भाई। आगे क्या कह रहा है, ए का पति जी है, ए का पति जी है तो भैया ए के बराबर में जी लिख दो, ए माइनस है, जी को प्लस कर दो। कह रहा है सी का डी से क्या रिश्ता है, कह रहा है सी का डी से क्या रिश्ता है, तो भैया ये दोनों बहन बहन है और ये इसका संतान है, इसका संतान है, तो सी हो गई डी की कौन, ये मम्मी की बहन यानी मौसी की बेटी है, मौसेरी बहन है, मौसेरी बहन है, ऑप्शन नंबर ए मौसी की लड़की है, मतलब मौसेरी बहन है। मौसी की लड़की कौन होती है, मौसेरी बहन होती है। वेरी गुड, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अरे भैया पांच सौ लाइक तो कर दो, कम से कम पांच लाइक की कमी रह गई है बस। मतलब तुम लोगों से ऐसे खुशामद क्यों करवाते हो बेटा, हर वक्त तुम मुझ पर खुशामद करवाओ, चाहे तुम किसी की खुशामद करते हुए घूम रहे हो, मुझे पता है तुम्हारी जिंदगी में कोई ना कोई ऐसा होगा। वो कहते हैं ना, दुनिया है मेरे पीछे लेकिन मैं तेरे पीछे, है अपना बना ले मोए साजना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, अगले सवाल पे क्या कह रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार तरीके से बताओ इस सवाल का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अब्दुल्ला खान हंस तू जितना हंसनो तो बेटा, सबसे ज्यादा हंस रो आज की क्लास में, तू एकदम दांत ने फाड़ दे। बहुत बढ़िया अब्दुल्ला खान, हंस बेटा जितना हंसनो हो, बहुत सुंदर बच्चे, सबसे ज्यादा हंस रहा जिसने मौज ली है पूरी क्लास में। ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, क्या कह रहा है ये, आर डी का भाई है, तो आर भाई है तो प्लस हो गया, किसका भाई है, डी का भाई है। क्यू आर की बहन है तो क्यू को माइनस बना दो, क्योंकि वो आर की बहन है तो माइनस हो गई। कह रहा है ए एफ का भाई है, कॉमन नहीं है ए और एफ में से कुछ भी, तो इसे हटा दो, ठीक है।
कह रहा है एफ डी की पुत्री है, तो डी की पुत्री एफ को बना दो और एफ पुत्री है तो माइनस लिख दो। कह रहा है एम क्यू के पिता है, एम क्यू के पिता है तो क्यू के ऊपर एम लिख दो, एम पिता है तो प्लस बना दो। एक लाइन रह गई थी कि ए एफ का भाई है, तो ए को एफ का भाई बना दो, ए के बराबर, ए को एफ के बराबर में लिख दो। सवाल पे आओ मेरे दोस्त जल्दी से, क्या कह रहा है, ए के चाचा कौन है, ए के चाचा कौन है? तो भैया ए के चाचा आर है, ए के चाचा आर है, चचा कौन है, चचा आर है। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बेहतरीन। क्या आंसर हो जाएगा? चाचा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। बताओ भाई क्लियर हुई बात? बोलो यहां तक बात क्लियर हुई है? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, एकदम बेहतरीन मेरे शेर, बहुत बढ़िया। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, आज की क्लास का अगला सवाल बताएंगे इस सवाल का आंसर क्या है। जल्दी से बताओ इस सवाल का आंसर क्या होगा, ध्यान से देख के बताओ, अच्छा सवाल है, कैसे करोगे इस क्वेश्चन का आंसर, लगाओ एक बार लॉजिक को। कह रहा है सीमा सुधीर की बहू है। बेटा बहू का मतलब क्या पत्नी बना दूं, मुझे बताओ। ऐसे कितने लोग हैं जो ये कह रहे हैं अगर सीमा सुधीर की बहू है तो इसका मतलब है कि सीमा सुधीर की पत्नी है। बहू का मतलब पत्नी नहीं होगा, ध्यान रखना। बहू का मतलब पत्नी नहीं होगा, ध्यान रखना। <laughs> क्यों नहीं होगा? क्योंकि बहू होता है, बहू होता है पुत्र की पत्नी, मतलब पुत्र की पत्नी यानी कि पुत्र वधू, सही है। तो सीमा सुधीर की बहू हो गई, तो ये हो गया सुधीर, और सुधीर के एक होगा बेटा, और इस बेटे की पत्नी कौन होगी? सीमा। तो सीमा सुधीर की बहू। बहुत से कलाकार ऐसे होंगे जिनने सीमा को भैया सीधा सुधीर ते कर दिया होगा, है भैया। चलो बहुत बढ़िया, लेकिन समझो इस बात को, ठीक है। कह रहा है और रमेश की भाभी मोहन सुधीर का पुत्र है। देखो ध्यान से क्या कह रहा है, कह रहा है कि सीमा सुधीर की बहू है और रमेश की भाभी है। ये जो सीमा है रमेश की भाभी है, सीमा रमेश की भाभी है, तो बेटा रमेश कौन होगा? इसका भाई होगा। भैया भाभी जब तो बनेगी, रमेश इसका भाई हो गया तो ये रमेश का भाई हो गया, भाई की पत्नी भाभी हो गई। कह रहा है और रमेश का, कह रहा है कि सी रमेश की भाभी मोहन सुधीर का पुत्र है, मोहन सुधीर का पुत्र है, तो बेटा मोहन, ये जो प्लस है ये मोहन हो गया। आप कहोगे भैया ये मोहन प्लस क्यों हो गया? क्योंकि ये कह रहा है और रमेश का अकेला भाई है, तो ये जो मोहन है रमेश का अकेला भाई है, यानी कि मतलब रमेश के और कोई भाई नहीं है, तो यही तो बचा और कोई बचा ही नहीं। क्वेश्चन पूछ रहा है सीमा और मोहन के बीच क्या संबंध है, तो भैया सीमा और मोहन पति पत्नी है, सीमा एंड मोहन पति पत्नी है। पति इस सवाल में ऑप्शन में नहीं है, तो पत्नी तो है ऑप्शन नंबर डी।
पत्नी तो है ऑप्शन नंबर डी। बहुत बढ़िया। सालू रीजनिंग कह रही है लुगाई, बहुत शानदार। इन्हें ब्लॉक कर दो थोड़ी देर के लिए, टाइम आउट कर दो, टाइम आउट करो इनको। हाँ भाई, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। अच्छा, कभी कभी ऐसे लगता है कि चलो लड़के अगर ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं तो ऐसा लगता है कि चलो कोई बात नहीं है, लड़का है, लेकिन लड़की इन शब्दों का प्रयोग करती है, अजीब सा नहीं लगता आपको? बहुत ज्यादा अजीब सा लगता है। चलो बहुत सुंदर, बताओ भाई क्लियर है बच्चे? बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल देखो ध्यान से क्या कह रहा है। तो बताएंगे एक बार, एक पिछला सवाल है और एक ये सवाल है, दोनों आज की क्लास के होमवर्क हैं, दोनों को कमेंट में बताना है आप लोगों को क्या आंसर होगा। तो ये दोनों क्वेश्चन आज की क्लास में आप लोगों को कमेंट में बताने हैं क्या इनके आंसर होंगे। बच्चे आज की क्लास थोड़ी छोटी ही रही है, लगभग लगभग <clears throat> इस वजह से क्योंकि let start हो पाई थी और साढ़े नौ बजे से आपकी इंग्लिश की क्लास होती ही है। कोई बात नहीं है, Blood Relation को कल हम बहुत अच्छी तरीके से समाप्त करेंगे, ठीक है। बहुत सुंदर, तो कल हम लोग समाप्त कर रहे होंगे इसे बहुत बढ़िया तरीके से, बहुत शानदार तरीके से। आप लोग जितना पढ़ रहे हो ना, अब देखो सुनो ध्यान से, हटा भाई इसे हटा दे, बड़ी स्क्रीन को छोटी वाली लगा दे। मेरा कहने का मतलब है अब आपके पास जितना भी समय है, अब आपके पास कोई इतना समय नहीं है कि आप लोग टाइम पास करो इधर उधर, नहीं। जितना पढ़ाया है उतने सबको आप लोग बहुत अच्छी तरीके से पढ़िए, मतलब पूरा रिवाइज करिए जितना भी आप लोगों को पढ़ाया गया है। प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों को पेपर से पहले पच्चीस क्वेश्चनों का सेट भी करा के भेजूं कि हाँ भाई ऐसा क्वेश्चन पेपर आ सकता है। <coughs> उससे क्या होगा, एक आइडिया होगा, आप लोगों को लगेगा कि अच्छा ऐसा आ सकता है, तो हम फिर बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि उससे एक लगभग लगभग आइडिया सा हो जाता है कि हाँ भाई अगर हमारे टीचर ने पहले हमको पूरा सिलेबस कराया है, उसके बाद हम लोगों के लिए एक प्रैक्टिस सेट कराया है, तो हमको एक आइडिया होता है कि हाँ ऐसा क्वेश्चन बन सकते हैं, ये क्वेश्चनों का सेट बन सकता है, उससे जो आइडिया होगा। और वैसे एक और बात बताऊं, माता सरस्वती का आशीर्वाद रहा तो पच्चीस क्वेश्चनों में से कम से कम बीस से बाईस क्वेश्चन आपको इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से ही मिलेंगे, सही है। लेकिन अब डिपेंड ये करता है कि भाई प्रैक्टिस सेट को हमने कितनी मेहनत से किया है, क्या हम उस प्रैक्टिस सेट का हिस्सा बने हैं या नहीं बने हैं। तो वो प्रैक्टिस सेट कब होगा ये मैं आपको कल एक बार बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया तरीके से बता दूंगा, है ना। तो आप लोगों को अगर उस प्रैक्टिस सेट का हिस्सा बनना है तो कहीं ना कहीं आपको फायदा दे के जाएगा। आप लोगों के पास अब जितना समय है पूरी ताकत लगा दो, बिल्कुल झोंक दो। अब आज कितनी तारीख हो गई, आज तेईस तारीख हो गई, मतलब अब आपके पास पूरा एक सप्ताह है बस, इससे ज्यादा नहीं है। आपके पास केवल एक सप्ताह बचा है। जितनी भी पुराना रिवीजन है वो सब के सब आप लोग करिए। ऐसा ना हो कि यार आप पुराना रिवीजन ना कर रहे हो। बेटा पेपर में क्या होता है, जब हम पुरानी चीजों को एक बार रिवाइज नहीं करते तो पेपर में हम उनको भूल जाते हैं। हम लोगों को ये बातें ध्यान रखनी है। चलो ठीक है, बाकी मिलते हैं हम अगली क्लास में। आप अपना ध्यान रखिए, कल फिर मिलेंगे आप लोगों से। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।